आज हम बात खरेंगे छेतवाद क्या है उसके कारण क्या है समस्य और समाधान इससे पहले मैंने आपको बताया था कि भारतिय संस्कृती विवद्धता से परिपूर्ण है और विवद्धताओं में भाषावाद हमारा छेतरतवाद सांपरदावाद यह जातिवाद यह मुख देशता हैं जब भारतिय संस्कृती में एक अर्जन पैदा करने लगती हैं हमारे देश के विकास में बाधक होने लगती हैं तो वह एक समस्या बन जाती है भारत विवद्धताओं वाला देश है और उसकी अखनता के लिए एकता के लिए जो खत्रा है वो चाहे संपरदावाद को ले करके हो या जाती को ले करके हो ये भिनताएं चाहे भाषा की संस्कृती की वो गोले की उत्ताएं हमारी कोतुल का कारण बनती हैं तो कई बार अतिवाधिता के कारण साशन के लिए विवस्था निर्मान में समस्या भी प्यादा करती हैं आजात के समय हमारा भारत आर्थिक द्रस्टी से सक्षम रास्ट नहीं था विदेशी सास को द्वारा हमारी अर्थववस्था का अत्यधिक दोहवन और प्रांतों का असंतुलित विकास इसका पर्मुक कारण रहा है सुतंतर्ता के बाद हमारी संग्य सरकार ने राज्यों के पुनर गठन वे अन्य उपायो द्वारा असंतुलिन की इस विवस्था को ठीक करने का प्रियास किया प्राकर्तिक संसाधनों की उपलब्ता हमारी एतिहसिक प्रस्ट भूमी इत्यादे के कारण छेत्रिय भिनिताएं रही है सुतंतर्ता के बाद राज्यों के गठन की परकिर्या भी इसका एक कारण रही राज्यों का निर्मान, ब्रिटिश प्रांदों के विले, देशी रियासतों के एकी करन और राज्यनितिक सामाजिक एकी करन की फल सरूप हुआ जाती, धरम, संपरदाएं, व्यक्ति विशेश की अगर्निश छवी आदी ने भी राज्यों पुनर गठन की परकिर्या को परभावित किया आर्थिक विकास का इस्तर, नोकर शाहि की राज्यनिती, परती बदता छेत्रे अकांक्षाएं, भोगलिक सवरूप के कारण भी राज्यों में छेत्रे असंतुलन विद्मान रहा सवतनतरता आंदोलन के दोरान एक मात्र लक्षे आजादी प्राप्त करना था, उस दोर में ये अकांक्षाएं गोन रही, उस समय सभी जाती के धरम के छेत्र के लोगों ने आजादी के लिए प्रयास किया किन्तु 1947 के प्रश्चाथ ये पुन्ह प्रधान हो गई, सवतनतरता प्राप्ती के प्रश्चाथ कई विभिन प्रांतों ने, इन मांगों ने छेत्रवाद की भावनाव को बल्वती किया राज्यों के पुन्रगठर की मांग हुई नवीन राज्ये, निर्मान की मांग हुई भारत संग में ही अधिक स्वायता की आकांग्षा, प्राकर्तिक संसाधनों की वितरन सम्बदी विवाद, केंद से अधिक अधिक आर्थिक सायता प्राप्त करना, अधिक अधिक राजन द्रड भावना और सामपरदाइकता नहीं देश का विभाजन हिंदुस्तान और पकिस्तान में किया और आजाते के बाद भी इसी भावना के करन देश में विभिन भागों से पर्थक करन की आवाज उठी छेत्रवाद की भावना ने राष्ट की भाव नात्मक एमराज नितिक एकता की छवी धुमिल कर दी और समय समय पर देश को तनाओ और संघर्षों से जूजना पड़ा छेत्रवाद स्थाने निवासियों द्वारा संग्य राज्या की तुलना में किसी छेत्र, विशेश या प्रांत से लगाओ और उसकी उन्नती के प्रयास छेत्रवाद की श्रेनी में आते हैं छेत्रवाद का उदेश्य अपने संकीन छेत्रे स्वार्थों की पूर्थी यह ऐसी प्रवर्थी है जिसमें छेत्र विशेष के लोग आर्थिक, सामाजिक और राजनितिक शक्तियों की अन्य से अधिक मांग करते हैं यानि कि जो अपने ही छेत्र की विकास की बात करते हैं, अपने ही रास्त पुरा भारत एक है, इसके बजाए अपने संकीन छेत्र के उन्नतिकी मांग अन्यों से जादा करना या उसके हिस्से को लेकर के एक तनाव पैदा करना वो छेत्रवाद की भावना कहलाती है संकुचिर अर्ठ में जो इससे क्या होता है रास्ट संकर्ट को जर्म मिलता है कि अपने शेत्र को दूसरे लोगों से स्रेश्ट समझते हैं और अर्थिक राजनेतिक सामाजिक और सांस्कर्टिक हितों को सरोष प्रात्मिक देते हैं अपनी भाशाओं को अन्य भाशाओं से समझते हैं उसे हम छेत्रवाद कहते हैं इसकी कारण है प्रकर्ति परदत विनिताएं दूसरा है प्रसाशन दुवारा संसाधनों के समान वितरन का भाव या प्रसाशनिक भेदभाव तीसरा केंद्रे निवहिस, वेविकास, मंदी भीनिता चोथा एतिहासिक एम राज़गतिक कारण, सांसकर्तिक विवदिताई, भाष्याही विवदिता से भी छेत्रभावना को बल मिला संकिर्ण छेत्रिया कांख्षा के रास्ट को तुझ परिणाम झेलने पड़ते हैं जैसे देश की अखंडता को चुनोती छेत्रिया कांख्षाओं के बलोती होने की परकेरा में रास्ट की एकता और अखंडता को गोन कर दे जाता है यहां तक कि उगर सरूप में तो कई बार प्रथक्तावाद का भाव भी पनपने लगता है जो रास्तिय एसमिता को चुनोती देने डे डालता है छेतर विशे इसका संग सरकार उसकी नीतियों से भरोसा उठ जाता है हमारी रास्तिय राजनिती में पिछले साथ दस्कों का अनुभाव इस संबन्द में अच्छा नहीं रहा है केंदर जो होता है वो एक सब के लिए समारी योजना लेकर के चलता है लेकिन संग में उनका जो भाव है वो खतम हो जाता है और अपने ही छेतर को वो इंपोर्टेंट वहत्पुन माने लगते हैं छेतर बात के अधार पर नई राज्यों की मांग, छेतर राजनितिय व राजनिति दलों का प्राबल्य, भूमी पुत्र की अवधारना, स्यम भूनेताओं का उदे, रास्टे कानूनों और आदेशों को चुनोती, अराजयक्ता की स्थितिका पनपना इसके अलाबा अंतर रास्टे राजनिति में देश की साख खराब होना, आंतरिक छेतर रास्टे समस्यों का हमारी अंतर रास्टे छेवी को खराब करता है, कभी कभी मानौ अधिकार के नाम पर तो, कभी लोगतांतरिक मुल्यों के अनुरुक्षन के नाम पर, अन्य अधार पर उठ्रई मांगो की आड़ में अंतर रास्तिय मंचों पर आरोजना करते हैं क्योंकि जब तक कोई देश मजबूत नहीं हो सकता जब तक कि उसके जो भाग है वो ससक्त नहीं होंगे वो मजबूत नहीं होगे अगर आपसी जगडा रहेगा तो वहां विखंडता पैदा हो जाएगी और वह विखंडता जो है वह अन्य लोगों के लिए विदेशी शक्तियों के लिए फायदेमन साबित हो जाती है और उन्हें आलोचना करने का एक मौका मिल जाता है अब बात आती है छेतरवाद की समस्या का समधान किस तरह के से हो क्योंकि समस्या का जो समधान है वो उसके उपाई और कारणों में नहीं होता है जिन कारणों से कोई भी समस्या पैदा होती है अगर हम उन्हें कारणों का निदान कर देते हैं तो वो समस्या भी समावत हो सक इसी तरह से छेत्रवाद को बनपने की जो कारण है अगर उनको नियंतरित कर लिया जाए तो हम छेत्रवाद की समस्या से रहात पा सकते हैं उसमें पहला है संतुलित राष्टे निती का निर्मान के इन सरकार का ये कर्तवे बनता है दायत बनता है कि वे सभी छेत्रों के समान विकास हे तू निती निर्मान के समय राजनितिक भेदभाव की बिना संतुलित व्यसमदर्शी निती निर्मान करें चोटे और संसाधनों की द्रस्टी से पेक्षक्रत कमजोर छेत्रों ग्राज्यों के विकास को भी समान प्रात्मिता दे तो धीरे धीरे वहां के निवासेों में विश्वास पैदा होता जाएगा और छेत्र वाद का उगर सवरूप शान्त होगा क्योंग이 छेत्र की द्रस्टी सेज जो हमारा भारत है वहाँ पे सभी छेत्रों में बराबर के संसाधन नहीं है तो जब केंदर सरकार विकास के लिए बटवारा करती है या विकास पर जोड़ देती है तो जो कमजोर छेत्रे हैं उन पर विशेश दियान देने की आवश्यक्ता है दूसरा है राज्यों में इस्थाई आधारभूत धाचागत विकास छेत्रे भिंताओं में कमिलाने के लिए पिषडे और एविक्सी छेत्रों में सिचाई, बिजली, यातायात और संचा के आधारभूत साधुनों की विकास को प्रात्मिक्ता देने होगी जिसके दूर गामी सकारात्मक परिणाम सामने आएंगे क्योंकि जब सब का विकास होगा तो सब में एक मनोबल बढ़ेगा और उन्हें अपने पिछडे पंसे छुटकारा मिलेगा तीसरा है विकास के विशेस कारेकरमों का परियोजना के रूप में प्रारम किया जाना यह परकिरिया सरकार ने प्रारम कर भी दी है सूखा संभावे छेत्र कारेकरम, मरू विकास कारेकरम, पाड़े छेत्र विकास कारेकरम, जंजाती छेत्र विकास कारेकरम, विशेस राज्यों का गठन छोटे छोटे राज्यों से प्रांतिय सरकारों द्वारा इस्थानिय छेत्री विकास कारेकरम सफलता पूर्वक चलाए जा रहे हैं केंद्रिय करों की वितरन में ही हिसेदारी बढ़ती है क्योंकि जो प्रांतिय सरकारों इस्थानिय छेत्री विकास कारेक बनाना जो हमारी संस्कृतिक भिन्ता है वो हमारे देश की एक अनूटी पहचान है तो उसी को हमें एक ताकत बनाना चाहिए उसके लिए दूरदर्शन, रेडियो, समाचार पत्र और अन्य संत्रेशन माध्यमों द्वारा भिन्ता को ही ताकत की रूप में उभारना हमारी पह होनी चाहिए संस्कृति की पहचान व्यप्रतिस्ठा देना और उन्हें दूसरे की साथ सहचरे भाव से जोड़ना एक की करण का माध्यम हो सकता है उसके इलावा भाशाई विवधिता का सम्मान हमारा देश विभिन भाशाओं भाशा भाशी छेत्र है और समिधान भी इन् पाठे करम में इन्हें सम्मूचित इस्थान देना होगा तभी हम देश का इकास कर सकते हैं एक करण को बढ़ावा दे सकते हैं अगर हम भाशा के आधार पर छेत्र के आधार पर जाती के आधार पर विभिन टुकडो में अगर बढ़ जाएंगे तो हमारे जो देश है उसक जो एकता है उसको ठेश पोंचती है और जहां रास्टे एक ही करण नहीं होता किसी भी समाज का किसी भी देश का एक ही करण हुए बिना चलना संभोड नहीं होता धन्यवाद